हाय फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे Deepak Study Channel में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे, आप थंबनेल देखकर तो समझ ही गए होंगे कि वीडियो किस टॉपिक पर होने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो को हम देर ना करते हुए चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ले चलते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं कि उस वीडियो में क्या-क्या टॉपिक्स हैं। तो दोस्तों, एक रिक्वेस्ट है आपसे, इस वीडियो को देख रहे हो आप, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखो, बट कोई गलत इस्तेमाल, कुछ गलत चीज़ें यूज़ मत करो कि जैसे मान लीजिए अगर आप यूज़ कर ही रहे हो, जैसे अपने गर्लफ्रेंड के साथ कर रहे हो या फिर अपने फ्रेंड के साथ कर रहे हो, अपने रिलेटिव के साथ कर रहे हो, कि आप अगर ये चाहते हो कि आपका जो आपके फ़ोन पे जो आपके रिलेटिव का कॉल, अगर वो कॉल और कहीं कर रहे हैं और आप चाहते हो कि कॉल हमारे फ़ोन पे आए, आपकी सेम जैसे ऐसे गर्लफ्रेंड का भी अगर आप चेक करना चाहते हो वॉइस कॉल या वीडियो कॉल, कुछ भी कॉल अगर आप चेक करना चाहते हो, तो चलिए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। बट रिक्वेस्ट यही है कि आप इसे गलत इस्तेमाल मत करना। तो सबसे पहले क्या करना है, अपने कॉन्टैक्ट में आना है। कॉन्टैक्ट डिटेल में आने के बाद में यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिख रहा है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, सेटिंग पे आना है। उसके बाद सेटिंग पे आने के बाद में आपको यहाँ पर देखिए देखने को मिल रहा है कॉलिंग अकाउंट। कॉलिंग अकाउंट पे जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। एक एडवांस सेटिंग है, एडवांस सेटिंग में आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में आपके सामने देखिए कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, जो कि आपको ऊपर ऑप्शन दिया है फ्लैश ऑन कॉल, तो जिस जो कि इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है और आई बटन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप जाके देख लीजिएगा। बट इसके बाद में अभी आप यहां पर नीचे देखिए fix dialling numbers, call forwarding, call bring और, अ, इसके बाद एडिशनल सेटिंग। तो आपको कहाँ पर जाना है, आपको callforwarding में जाना है। callforwarding में जाएंगे, उसके बाद में जो ऑप्शन ओपन होगा वहाँ पर देखिए आपका सिम कार्ड, जैसे आपके मोबाइल में दो सिम कार्ड स्लॉट है, दो स्लॉट है, दो सिम कार्ड अगर आपने लगाया है तो भी होगा, वन सिम कार्ड लगाया है तो भी होगा। तो मान लीजिए जैसे मैं अब इस नंबर का जो भी है, ये ऊपर वाले नंबर का सिम वन का मैं करना चाहता हूँ सिम टू से, तो उस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में फिर से आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, दो ऑप्शन यानी कि एक वॉइस कॉल और एक वीडियो कॉल। तो वॉइस कॉल पे आपको क्या करना है, मतलब जो उनका वो जो कॉल करेंगे ना आपके मोबाइल, कहीं कहीं भी कॉल करेंगे बट आपके मोबाइल पे वो वॉइस कॉल आएगा, अगर वॉइस कॉल वो करते हैं तो, या फिर करती है तो, और वो वीडियो कॉल करती है या करता है तो भी आपके मोबाइल पे आएगा। तो चलिए हम पहले वॉइस कॉल को सेटिंग करके दिखाते हैं। जैसे उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। फिर से आपके चार ऑप्शन आएंगे, चार ऑप्शन यानी कि ऑलवेज फॉरवर्ड, when busy और इसके बाद में when unreachable, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑलवेज फॉरवर्ड पे आपको क्लिक करना है। ऑलवेज फॉरवर्ड पे क्लिक करने के बाद में अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको वो नंबर डालना है जिस नंबर से आप चाहते हो कि मतलब उसका जो फ़ोन है वो फ़ोन कहीं और करे बट फ़ोन वो मेरे पास आ जाए। तो चलिए हम अपना सेकंड जो सिम कार्ड है वो हम यहाँ पर डाल देते हैं, सेकंड सिम कार्ड का नंबर। और वो नंबर हम यहाँ पे डालने के बाद में इसे हम राइट साइड में देखिए यहाँ पे सही का निशान है, उस पर आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद में देखिए आपका नंबर जो है ये ऑलवेज फॉरवर्ड हो चुका है। अब इसे चेक कैसे करेंगे, ऊपर से स्लाइड करेंगे, स्लाइड करके देखेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारा जो दिख रहा है, अगर कोई भी हमारा सिम वन पे अगर कोई भी कॉल करेगा, कोई भी पर्सन कॉल करेगा, फिर लेडीज़ कॉल करेगा, फिर जेंट्स कॉल करेंगे, हमारे रिलेटिव, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड जो भी कॉल करेंगे, तो उनका जो नंबर है ना हमारे seven eight one triple zero one six one पे जो ये नंबर है ना, इस नंबर पे नहीं जाएगा। तो आपको जो आपने पहला सिम कार्ड लगाया है ना उस नंबर पे उनका कॉल आएगा। तो आई होप कि दोस्तों हमारा जो ये आज का वीडियो है आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.